Hello friends and welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको किसी भी मॉलिक्यूल का molecular weight निकालना बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि molecular mass और ग्राम एटॉमिक मास का रिलेशन क्या है, ठीक है। तो molar mass होता है, उसके molar mass को दो पार्ट में डिवाइड करा गया है, ग्राम एटॉमिक मास और ग्राम molecular mass. तो ग्राम एटॉमिक मास है वो होता है mass of only one atom, ठीक है, उसको हम लोग ग्राम एटॉमिक मास बोलते हैं। जैसे कि कार्बन है, कार्बन एक एटम है, उसका एटॉमिक मास कितना होता है 12। ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होता है 16। तो ये हमारा सिंगल एटम के लिए होता है atomic mass. Gram atomic mass की वीडियो मैं पहले भी अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपको पूरा डिस्क्रिप्शन में जानना है तो आप उसको प्लीज मेरे वीडियो के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के चेक कर लीजिएगा। और जो ग्राम molecular mass है ना, वो मास ऑफ वन मॉलिक्यूल होता है। मतलब जैसे कि मान लीजिए कि H2SO4 है, ठीक है, ये एक मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो ये इसमें कौन कौन से एटम प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है, सल्फर प्रेजेंट है और ऑक्सीजन प्रेजेंट है। ये तीनों मिल करके एक मॉलिक्यूल का बनाया है, ठीक है। तो जो ग्राम molecular mass होगा, इन सबका जो एटॉमिक मास होगा उनके सम के बराबर इनका ग्राम एटॉमिक मास होगा, ठीक है। आइए इसको डिस्क्रिप्शन में जानते हैं, ठीक है। तो पहले molecular mass होता क्या है वो जान लेते हैं। molecular mass और molecular weight is the total mass of a compound, ठीक है। It is equal to the sum of the individual atomic masses of each atom in the molecule. इसका वही मतलब हुआ जो जैसे कि कौन कौन सा एटम प्रेजेंट है और उसका जो एटॉमिक मास कितना होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग H2SO4 को वहां पे लिए थे, H2SO4 को लेते हैं कि यहाँ पे कौन कौन सा एटम प्रेजेंट है, हाइड्रोजन है, सल्फर है और ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास होगा, सल्फर का जो एटॉमिक मास होगा और ऑक्सीजन का जो एटॉमिक मास होगा ना, इनका सम इसके molecular weight के बराबर होगा। मॉलिक्यूल एटम से मिलकर के ही बना है, ठीक है। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। पर हाँ, अगर आपको molecular mass या molecular weight निकालना है ना, तो सबसे पहले आपको उसका एटॉमिक मास याद होना चाहिए। अगर आपको वो याद नहीं है तो आप molecular mass नहीं निकाल पाओगे किसी भी मॉलिक्यूल का, ठीक है। पहले तो आपको एटॉमिक मास याद रहना चाहिए और दूसरा कि आपको जैसे कोई भी फॉर्मूला दिया हुआ है ना, जैसे बोल दिया गया है कि आपको सल्फ्यूरिक एसिड का निकालना है molecular mass, तो सल्फ्यूरिक एसिड का आपको जब तक फॉर्मूला लिखने नहीं आएगा तब तक आप उसका एटॉमिक मास कैसे निकालोगे।
तो आपको पहले उसका फॉर्मूला निकालने भी लिखने आना चाहिए, वो बहुत जरूरी है। अगर आपको फॉर्मूला लिखने आ गया तब तो आप इजीली निकाल पाओगे। ठीक है, तो छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड का लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड में कौन कौन से एटम प्रेजेंट है? कार्बन है और ऑक्सीजन है। कार्बन का एटॉमिक मास 12 है, ऑक्सीजन का 16 है। ठीक है, तो कार्बन का एटॉमिक मास प्लस ऑक्सीजन का एटॉमिक मास इक्वल टू हो जाएगा molecular mass of carbon monoxide. ठीक है, कार्बन का कितना है? 12 है, ऑक्सीजन का कितना? 16 है, इक्वल्स टू कितना हुआ? 28। ये हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड का molar mass आ गया। ठीक है, इससे थोड़ा लेवल चेंज करते हैं और बताते हैं। अब हम लोग H2O का molar mass निकालेंगे। तो H2O में कौन कौन से एटम प्रेजेंट है? हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। तो यहाँ पे H2 है, तो H के बगल में 2 है, इसका मतलब कि 2 मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन यहाँ प्रेजेंट है। तो हम लोग 2 हाइड्रोजन कितना है? H 2 है प्लस ऑक्सीजन 1 है, यहाँ पे कुछ नहीं है, it means कि 1 है। ठीक है, तो 2 हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 प्लस ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 इक्वल्स टू हो गया हमारा 16 प्लस 2 18। ठीक है, अब हम लोग NH3 का उसी तरह हम लोग उसका molar mass निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कि NH3 है, तो H के बगल में 3 है, it means कि 3 मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन प्रेजेंट है यहाँ पे। तो N कितना है? 1 मॉलिक्यूल्स है, यहाँ कुछ नहीं है, it means कि 1 है। 14 plus 3 molecules of hydrogen, hydrogen का एटॉमिक मास कितना? 1 इंटू 1 इक्वल्स टू कितना हो गया? 17। एक चीज आप यहाँ ध्यान दीजिए कि यहाँ पे NH3, तो यहाँ पे NH3 ऐसे है, तो इसका मतलब तो ये हो गया कि हाइड्रोजन के बगल में 3 है, तो ये 3 मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन प्रेजेंट है। अगर यही चीज अगर ऐसे रहता, NH का होल 3 रहता, तो होल ब्रैकेट 3 रहता, तो इसका ये मतलब होता ना कि यहाँ पे नाइट्रोजन भी 3 मॉलिक्यूल्स है और हाइड्रोजन भी 3 मॉलिक्यूल्स है। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान से बनाइएगा, आगे क्लियर हो जाएगा वो चीज। जैसे कि यहाँ पे है CaOH का होल 2, तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दिया हुआ है। ठीक है, तो कैल्शियम का एटॉमिक मास 40 होता है, तो कैल्शियम का 40, तो कैल्शियम कितना प्रेजेंट है? 1, तो कैल्शियम का एटॉमिक मास हो गया 40 प्लस OH, यहाँ पे ऑक्सीजन भी 2 है और हाइड्रोजन भी 2 है। ठीक है, तो ऑक्सीजन का कितना हो गया? 16 प्लस हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 का होल 2 है। ठीक है, 40 प्लस 16 17 into 2, 40 plus 34 equals to हो जाएगा 74। ठीक है, अब हम लोग इस कंपाउंड का molar mass निकालेंगे कि इस कंपाउंड का molar mass और molecular weight आखिर है कितना। ठीक है, तो कैल्शियम का हमारा कैल्शियम यहाँ पे 3 है तो 3 इंटू कैल्शियम का एटॉमिक मास कितना 40 प्लस PO4 है। यहाँ पे एक चीज आप ध्यान दीजिए कि ऑक्सीजन के बगल में 4 है, it means कि 4 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन प्रेजेंट है और इसका होल 2 है तो मतलब 2 मॉलिक्यूल्स ऑफ फॉस्फोरस भी प्रेजेंट है और 4 into 2 8 molecules of oxygen है। मतलब कि फॉस्फोरस का एटॉमिक मास कितना होता है 31 प्लस ऑक्सीजन कितना है यहाँ पे 4 इंटू ऑक्सीजन का एटॉमिक मास हो गया 16, इसका होल 2 है। क्लियर हो गया आपको? तो इसका अब हम लोग कैलकुलेट करेंगे। 120 प्लस 31 प्लस 16 4 जा 64 का होल 2, ठीक है। 120 प्लस 5 6 5 95 का 2, मतलब 2 120 प्लस 0 9 2 18 19 0 1 3। तो इस कंपाउंड का molecular mass आया हमारा 310। I hope आपको ये ट्रिक समझ में आया हो। अगर समझ में आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching this.